नमस्कार SGB News देखने आप मैं हूँ आपके साथ हरजुन खजूरिया तो राहूल गांदी का Cambridge दोरा जो है वो एक बार फिर से विवादों में है जी हाँ, आपको बता दें इस दोरे को लेकर के आप इंडिया ने एक बहुत एहम खुलासा किया है और खुलासे में काया है कि राहूल गांदी को Cambridge ने लेक्शर पर नहीं बुलाया बलकि ये एक पेड इवेंट था, पेड इवेंट के लिए भारत जोडो नया यात्रा रोक करके बिटेन गई राहूल गांदी और आप इंडिया ने का कि जीसस कॉलेज ने खुद जानकारी दिया ओप इंडिया को और लिखित में जानकारी दिया ये विस्ताद पूरी खबर आपको बताते है दरसल कॉंग्रेस के पूरवद्यक्ष राहूल गांदी अपनी भारत जोडो नया यात्रा को बीच में ही रोक कर और छोड कर विदेश निकल गे कॉंग्रेस पार्टी ने ये प्रचारित किया कि उन्हें केम्बरिज विश्व विद्याले ने लेक्चरर देने के लिए बुलाया है ये सारा दावा दरसल फरजी निकला ये उप इंडिया ने कहा है और कहा है कि हमारे पास इस बात के एक्स्लूजिव सभूत भी शामिल है कि केम्बरिज ने उनको वहां नहीं बुलाया था बलकि एक पेड इवेंट था दरसल राहुल गांदी की जिस यात्रा को केम्बरिज विश्विदेले की यात्रा बताया जा रहा है वो दरसल एक कॉलेज की यात्रा है यही नहीं उस कॉलेज में भी राहुल गांदी ने जो भाशन यानि की जो लेक्चर दिया है जो स्पीच दी है उससे सुनने वाले भी जो है वहाँ पर उस lecture को सुनने वाले भी केवल कुछी लोग थे, मुठी बर लोग थे और इस बाशन को देने के लिए व्यवस्था करनी पड़ी क्योंकि इस जगा को पैसे देकर कोई भी book कर सकता है हम आप में से कोई भी book कर सकता है आप इंडिया ये बात जो है उसका कहना है उसका दाव है कि यूई नहीं कहा रहा है बलकि खुद Cambridge विश्वध्याले के उस जिसस कॉलेज ने ही ये साफ कर दिया है कि राहुल गांदी की विजिट बुकिंग के बाद हुई थी उसका Cambridge University और जिसस कॉलेज से कोई भी लेना देना नहीं है ना ही कॉलेज का और ना ही विश्वध्याले का उसमें कोई लेना देना है और ना ही उसमें कोई सहबागित आ रही है इन दोनों की ना ही वो इस कारेक्टरम के आयोजग रहे है तो देखे ये खुलासा किया है ओप इंडिया ने आपको बता दे कि 21 फरवरी 2024 को कॉंग्रेस के वरिश्ट ने था महसरचीव जैराम रमेश ने इस बात की जानकारी दी थी कि राहुल गांदी अपनी भारत जोडो निया यात्रा को बीच में रोक कर 26 फरवरी से एक मार्च के लिए केंब्रिज विश्विदा ले जा रहे हैं जहां वो लंबे समय से प्रस्तावित दो विशेश लेक्चर देंगे उन्होंने कहा और कहा कि ये लेक्चर 27 फरवरी और 28 फरवरी को होंगे इसके लिए वो नई दिल्ली में हो रही पार्टी की बैटकों तक जो है उसमें शामिल नहीं हो पाएंगे क्योंकि ये लेक्चर बहुत आम है ये कहा गया था उस समय जैराम रमेश की तरह से इसके बाद कॉंग्रेस पार्टी से जुड़े कारेकरताओं नेताओं ने राहुल गांदी की तथा कतितिस कैम्ब्रिज विश्चिदैले में दिये लेक्चर को शेर किया पूरा महिमा मंदन किया किसी ने उन्हें साधगी की मूरिती बताया तो किसी ने कुछ हूर महिमा मंदन किया चुँकि कॉंग्रेस का दावा है कि लंबे समय से लेक्षर तै था और ऐसे में एक कारेकरताओं ने पूरा महोल बनाया है महोल बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी लेकिन अब इसकी असलियत जो है वो सामने आ चुकी है क्योंकि राहुल गांदी को बुलाना तो दूर Cambridge युश्रिदाल्ले ने पूछा तक नहीं ये दावा किया गया ओप इंडिया की तरफ से और का गया है ना ही Cambridge युश्रिदाल्ले और ना ही जिसस कॉलेज की तरफ से इस कारेक्रम की सूचना दी गई है और ना ही आधिकारिक जो कारेक्रम है उन कारेक्रमों में इसे लिस्ट किया गया है कहीं पर भी नहीं है ये कारेक्रम और Congress Party ने Cambridge के जिस लेक्चर का बोकाल बनाया था जब उसके बारे में सही सूचनाय नहीं मिली तो उसके बाद The Op India की टीम ने Jesus College के प्रशासन से यानि के Administration से संपर्क किया और कैई सवाल पूछे यह जो सवाल पूछेगे यह सवाल एके करके आपको बताता हूँ पहला सवाल पूछा गया कि Conference Room कब और कितने समय के लिए बुख किया गया था इस तरीके से अलग-लग सवाल पूछेगे दूसरा पूछा गया कि इस कारक्रम के आयोजग कोन थे यानि कि कारक्रम किसने और्गनाइस किया था एक मार्च को ओप इंडिया के सवालों के लिखित में यानि कि return में जवाब दिये जिसमें बताया गया कि Jesus College के एलेना हौल में जो कारक्रम हुआ वो एक paid कारक्रम था एक paid event था पैसे देख करके कारक्रम किया गया इसे college प्रशासन ने आयोजित नहीं किया था ये भी कहा गया और जवाब में लिखा गया कि ये एक बहरी कारक्रम थ था college का इस कारेक्रम के आयोजन या फिर funding से कोई भी लेना देना नहीं है यानि कि उन्होंने स्पष्ट कर दिया ये कारेक्रम बाहर का था college का इसमें कोई रोल नहीं है college administration का paid event था तो सब कुछ कहां से भीड़ाएगी कितने लोग हैं सब कुछ उनी पर आधारित था college का इसमे के बाद ये कारेक्रम हुआ तो ये खुद जो रिटन में लिखा गया है जिसस कॉलेज की तरफ से और इसको शेर किया है ओप इंडिया ने वहीं इस रिपोर्ट से कही ना कहीं ये साफ हो जाता है कि राहुल गांदी का जो Cambridge दो रहा है वो चुनाव से पहले क्या जंता की आ का प्रयास देखिया व्राए नोंको ये वीधेश आ हैनकर के पहले लेक्षर क्या दिये के इसके बारे में आपको बताऊँगा वो ये सब्सक्रें क्वाढ़ी क्या बहारत पर ही सवाल उठाते लोगतंतर में चले साल थोसार खत्रे में है चात्रों को संभोधित करते हुए वहां पर राहूल गांदी ने ये बयान दिया था कि हम ऐसी दुझी बनते हुए नहीं देखे हमने जहां पर लोकतांत्रिक मुल्यों का महतव नहीं हो राहूल गांदी ने कहा था कि लोकतांत्रिक मुल्यों को बड़ावा देने की जरूरत है इसे किसी पर थोपा नहीं जा सकता साधी साथ उन्हों ने कहा था कि भारत में बड़े पैमाने पर असमानता और आक्रोश नजर आ रहा है जो लोकतंत्र के गिरावट का सूचक है अब देखे राहुल गांदी ने उस समय भारत की तुलना पाकिस्तान से भी की थी तो बाहर जा करके अपने देश के बारे में ऐसे बोलना अंत्रिक कलय हो सकती है उस समय भी स्वाल उठे ते इतना ही नहीं ज सेट्मेंट है फिर राहुल गांदी ने बृतेन में ही भारत सरकार पर जासुसी करवाने का भी आप लगा दिया था कोई साक्षे नहीं कोई सबूत नहीं कुछ नहीं नहीं एसमेस जाला फोन पर रूसी को लेकर के कहा दिया मेरी जासूसी हो रही है और कहा कि भारत में लोकतंतर के साथ जो है खिलवाड किया जा रहा है यह तो कहानी है पूरी राहूल गांदी की उन्होंने भी कहा था कि पैकसेस सॉफ्ट्वेर के जरीये जो है सरकार ज इरावट बताते हैं तमाम चीज़े कहते हैं लेकिन बढ़ता जो भारत है उसके बारे में बात उनके मुझसे अक्सर कम ही सुनने को मिलती है और इस बीच अब यह जो खुलासा किया गया ऑप इंडिया की तरफ से उनका कहना है जो उन्होंने शेयर की है चीज़े की सब्सक्राइब करें तमाम अपडेट के लिए बने रहें धन्यवाद